हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम Haryana GK में करने जा रहे हैं नया टॉपिक जो है हरियाणा के खनिज संसाधन। हरियाणा में कौन-कौन से खनिज पाए जाते हैं, कौन-कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, उसके बारे में देखेंगे। हरियाणा में देखिए सबसे पहले खनिजों का शहर किसे कहा जाता है? महेंद्रगढ़ को। पूछ लिया जाए खनिजों का शहर किसे कहा जाता है? महेंद्रगढ़ को। खनिजों का घर पूछ लिया जाए वो भी महेंद्रगढ़ को कहा जाता है। आर्थिक दृष्टि से क्या है, हरियाणा जो है खनिज के मामले में संपन्न नहीं है, मतलब पूरी तरह से संपन्न नहीं है। क्या है वो? पिछड़ा हुआ है। आप यहाँ पे संपन्न नहीं है भी बोल सकते हैं अच्छे से, और पिछड़ा हुआ भी बोल सकते हैं। सबसे ज़्यादा खनिज संसाधन कहाँ पाए जाते हैं, कौन सी पहाड़ियों में पाए जाते हैं? तो वो कहाँ हो जाएगा? अरावली की पहाड़ियों में। और जो पूछ लिया जाए हरियाणा के कौन से भाग में सबसे ज़्यादा खनिज पाए जाते हैं, कौन से भाग में? दक्षिण भाग में। ओके फ्रेंड्स, अब पूछ लिया जाए हरियाणा के कितने ज़िलों में खनिज पाया जाता है लगभग, तो कितने ज़िलों में? ग्यारह, इलेवन डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है हमारा खनिज पाए जाते हैं। सबसे पहले महेंद्रगढ़, सबसे ज़्यादा खनिज कहाँ जा पाया जाता है? महेंद्रगढ़ में। क्यों? क्योंकि इसको हम क्यों कहते हैं कि इसमें सबसे ज़्यादा है, क्योंकि ये जो है सबसे ज़्यादा खनिज हमारा अरावली की पहाड़ी है। अरावली की पहाड़ियों के पास ही क्या हमारा महेंद्रगढ़ स्थित है। महेंद्रगढ़ में कितना परसेंट पाया जाता है? बीस से पच्चीस परसेंट। गुरुग्राम, हिसार, रेवाड़ी, भिवानी, चरखी दादरी, रोहतक, फरीदाबाद, पंचकुला, मेवात, इसके अलावा एक अम्बाला। ओके फ्रेंड्स, अब ज़िलों के नाम हमारे हो चुके हैं कि कौन-कौन से ज़िलों में पाया जाता है। अब हम ये देखते हैं कि कौन से ज़िले में कौन सा खनिज पाया जाता है। सबसे पहले है महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ में देखिए कौन-कौन से खनिज पाए जाते हैं। एक तो कौन सा? Asbestos, graphite, apatite, garnet, feldspar, calcite, लौह अयस्क, तांबा, अभ्रक, मैंगनीज, चूना पत्थर, डोलोमाइट, क्यानाइट, बेराइट, बेराइल, स्फटिक, स्लेट, ग्रेनाइट, संगमरमर, कच्चा लोहा। अब इसमें से मेन क्वेश्चन बन जाता है कि हमारा ग्रेनाइट कहाँ पाया जाता है? महेंद्रगढ़ में। संगमरमर पूछ लिया जाएगा कहाँ पाया जाता है? महेंद्रगढ़ में। चूना पत्थर, स्लेट, इस तरह से अलग अलग कोई भी ऑप्शन में दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा ये कौन से ज़िले में पाया जाता है, तो इसलिए थोड़ा ध्यान से इनको देखें। गुरुग्राम, गुरुग्राम में क्या पाया जाता है? ग्रेफाइट, अभ्रक, चीनी मिट्टी, पत्थरशुदा रेत, जिसके अंदर जो ऐसी रेत जिसके अंदर पत्थर भी छोटे-छोटे शामिल हों, ढलाई खाना रेत मतलब जिसके अंदर कम हो पत्थर वगैरह के टुकड़े, कांच बालू, स्लेट पत्थर और शोरा। अब पूछ लिया जाए शोरा कहाँ पाया जाता है? गुरुग्राम में और हिसार में। अब ऑप्शन आप देख लेना कौन सा ऑप्शन है तो उसके अकॉर्डिंग आप टिक कर सकते हो। हिसार में कौन सा क्या क्या पाया जाता है? एक तो शोरा शोरा को क्या बोला जाता है? K N O three, potassium nitrate. Gypsum कहाँ पाया जाता है? हिसार में। अब शोरे का यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है? एक तो बम, पटाखे, यूरिया खाद बनाने में। अब ये देखिए आप, हिसार में शोरा मिलता है और गुरुग्राम में। अब शोरा का यूज़ क्या होता है? बम, पटाखे, यूरिया आदि खाद बनाने में। अब देखिए रेवाड़ी, रेवाड़ी कहाँ, रेवाड़ी है हमारा कहाँ पर स्थित है? अरावली की पहाड़ियों के एरिया में। तो ये कहाँ पाया जाता है? इसमें क्या पाया जा रहा है? स्लेट पत्थर। अब ये पूछ लिया जाए रेवाड़ी के अंदर स्लेट पत्थर कहाँ पाया जाता है, तो कौन सी तहसील है? कुंड तहसील, कुंड तहसील में पाया जाता है। भिवानी, भिवानी में क्या पाया जाता है जी? चूना पत्थर, सीसा, जस्ता, टंगस्टन, लोहा अयस्क और ग्रेनाइट। चरखी दादरी जो हमारा लास्ट अब अंतिम जिला बना है, अब पूछ लिया जाए सबसे अंतिम जिला कौन सा बना है? चरखी दादरी। अब इसमें कौन सा पत्थर पाया जाता है? हिलना नामक पत्थर। कौन सा पत्थर? हिलना नामक पत्थर। वो पत्थर क्या है? पूरे भारत में फेमस है और सिर्फ कहाँ मिलता है? हरियाणा में, सिर्फ चरखी दादरी के कलियाना गांव में। अब इसका तो आप मतलब मेन क्वेश्चन बन रहा है कि हिलना नामक पत्थर कहाँ पाया जाता है? चरखी दादरी में। चरखी दादरी में कहाँ पाया जाता है? कलियाना गांव में। और पूरे भारत में कहाँ पाया जाता है? तो हरियाणा में। रोहतक, रोहतक में क्या पाया जाता है? चूना पत्थर। फरीदाबाद में स्फटिक, चीनी मिट्टी, बजरी, पत्थरशुदा रेत, ढलाई खाना रेत। पंचकुला, पंचकुला में क्या पाया जाता है जी? देखते हैं अब हम। चूना पत्थर, डोलोमाइट, बेराइट। मेवात में ग्रेफाइट और कयानाइट। अंबाला, चूना पत्थर, रवेदार चूना, सोना। सोना अब हमारा पूछ लिया जाए आपसे कि कौन से ज़िले में पाया जाता है? सिर्फ ये अंबाला जिला में पाया जाता है। अंबाला में कहाँ पाया जाता है? मारकंडा नदी के अंदर। अब ये देखिए जो शिवालिक पर्वत है और एक अरावली जो पर्वत थे, अब उनका बता रहे हैं हम। शिवालिक पर्वत कहाँ पड़ते हैं? हमारे उत्तरी भाग में। इसकी ट्रिक क्या है? पे पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर। यहाँ पे हमारा क्या है? सिर्फ 1.67% फैला हुआ है शिवालिक पर्वत, जिस वजह से यहाँ पर क्या है, एक तो ये परसेंटेज भी कम है और यहाँ पे खनिज क्या है, कम मात्रा में होता है। अब ये पूछ लिया जाए शिवालिक पर्वत किस तरह का पर्वत है? एक वलित पर्वत है। कैसा पर्वत है? वलित पर्वत है।
अरावली का पर्वत, अरावली पर्वत यह कौन से भाग में है? दक्षिणी भाग में। ये कौन सा पर्वत है? अवशिष्ट। कौन सा है? अवशिष्ट। शिवालिक वाला है, वलित। इसमें कौन कौन से पार्ट आते हैं हमारे जिले, कौन कौन से जिले आते हैं? महेंद्रगढ़, गुरुग्राम, भिवानी, मेवात, फरीदाबाद, रेवाड़ी। अब ये कितना परसेंट एरिया है जो अरावली पर्वत में आता है? Three point zero nine percent. ठीक है फ्रेंड्स, अब जो है एक क्वार्टेज नाम का हमारा खनिज है, वो देखिए कहाँ पाया जाता है। महेंद्रगढ़ के अटेला व टहला नामक स्थान में पाया जाता है। कौन सा? क्वार्टज। और गुरुग्राम में जो पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है? बदरपुर। बदरपुर नाम के एक क्षेत्र है, वहाँ पर पाया जाता है। अब ये देखिए महेंद्रगढ़ का हमने बात किया है। अब ये देखिए ऑप्शन में बता रहे हैं कि महेंद्रगढ़ के कितना अनुमानित टन भंडार था क्वार्टेज का? एक लाख पैंसठ हजार टन अनुमानित भंडार है। इस वजह से अब यहाँ पे क्या हुआ 2002 में, अब पूछ लिया जाए कौन से सन में, 2002 में सर्वोच्च न्यायालय ने दिल्ली हरियाणा की सीमा से जितने भी थे पाँच किलोमीटर का एरिया था ना, वहाँ पर रोक लगा दी। किस लिए रोक लगा दी? कि यहाँ पर क्वार्टेज नाम का जो खनिज पदार्थ है नहीं निकाला जाएगा, क्योंकि इसका इतना भंडार रखा है। अब इसमें फरीदाबाद की कितनी खाने आ गई? तेईस खाने। ये हमारा जो है दिल्ली को टच करती है फरीदाबाद। और गुरुग्राम, गुरुग्राम भी टच करता है, तो इसकी कितनी? बारह खाने। अब टोटल पूछ ली जाए तो कितनी हो जाएंगी? पैंतीस खाने। टोटल पूछ ली जाएंगी तो पैंतीस खाने बंद हो गई हैं। और फरीदाबाद की अलग से पूछी जाएंगी तो तेईस, गुरुग्राम की बाईस। अब आपसे पूछी जाएंगी कि कितने किलोमीटर के एरिए पर गवर्नमेंट ने रोक लगाई थी? पाँच किलोमीटर के एरिए। कौन से न्यायालय ने लगाई थी? सर्वोच्च न्यायालय ने। कब लगाई थी? दो हज़ार दो में। जिसकी वजह से क्या हुआ था, अब हरियाणा सरकार को कितना नुकसान हो गया था? डेढ़ सौ करोड़ का। किस चीज़ में हानि हुई थी? राजस्व, जो कि गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट के, गवर्नमेंट के पास जाती है, गवर्नमेंट का खजाना बनता है। अब उसके अंदर गवर्नमेंट को नुकसान कितना हो गया है? डेढ़ सौ करोड़। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe channel, ताकि आप नई नई वीडियो को देख सकें।